चलिए तो हम लोग बहुत important question discuss करते हैं related to LCM question में बोला गया है 3 bales commence tolling together and tall at interval of 2, 3 and 6 minutes respectively in 48 minutes how many times do they tall together देखे question में बोला गया है कि 3 bales है इस तरीके का आपके पास 3 bales दिया गया है और जो first bales है हर 2 minute के बाद हो क्या कर रही है टॉल कर रही है second bale जो हर 3 minute के बाद tall करती है और जो third bale है वो हर 6 minute के बाद tall करती है माल लिजी कि अगर starting में वो लोग t equal to 0 minute पर 7 में tall की थी तो आप से question पूछा जा रहा है कि total अगर 48 minutes तक ये लोग अगर tall करते हैं तो इस 48 minutes में 7 में ये लोग कितने बाद tall करेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं question के solution को तो माल लिजेए t equal to 0 minute हम लोग यहां पर ले लिए हैं ठीक है first bale जैसा के हट 2 minute के बाद tall करता है और t equal to 0 minute पर वो टॉल किया है तो अब क्या होगा दूसरे मेंट पर करेगा फिर 4th minute पर इसी तरीके से 6 पर 8 वे 15 पर और 12 पर इस तरीके से वो टॉल करता जाएगा ठीक है आए यह second bale का देखते है second bale का case क्या है वो भी t equal to 0 पर टॉल की थी फिर यह 3 minute पर करेगे फिर 6 minute पर 9 और 12 इसी तरीके से बढ़ते चली जाएगे थर्ड जो टॉल है वो हर 6 minute के बार टॉल करती है वो भी t equal to 0 पर टॉल की थी फिर उसके बार डायर 6 minute पर फिर 12 minute पर तो यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं कि t equal to 6 minute ऐसा समय है जहाँ पर तीनो बेल जो है वो 7 में टॉल कर रही है ठीक है तो इससे हम लोग को यह चीज परा चल जाता है कि हर 6 minute पर यह तीनों बेल जो है 7 में टॉल कर रही है यहाँ पर भी 7 में टॉल कर रही है और यहाँ पर गया होक data 48 divided by 6 is equal to कितना आ गया 8 यानि इस 48 minute में आपका कितने बार ये 7 में टॉल करे ये 8 बार और जैसा कि आख कमंस बोला गया थे यानि कि starting वाला भी आपको count कर ले रहा है तो total number of 12 कितना होगा total number of 12 is equal to हो जाएगा 8 plus 1 is equal to 9 तो हमें साथ ध्यान ही क्या रखना है कि ये जो 6 आया था इस 6 actually कहां से आया था ध्यान से देखिएगा तो ये 2, 3 और 6 का ये है क्या LCM है जब भी इस तरह question आया है तो आपको क्या करना है LCM apply करना है LCM of 2, 3 and 6 is equal to 6 ठीक है तो इस तरह के जो question हो तो LCM से solve किये जाते है I hope आपको ये question समझ में आयागा चलिए मिलते हैं फिर हम लोग अगले class में